प्रिंसिपल खतम कर चुके है बटा लेट्स स्टार्ट विद बायो टेक्नोलोजी एंड इस एप्लिक्यूशन ठीक है तो इसमें अपने को बहुत सारी चीज़े पढ़ना है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स क्या है जेनेटिकली मॉडिफाइड ओगनिजम्स क्या ह ट्रीट्मेंट एनएजी प्रोडक्शन वेस्ट्रीट्मेंट यह सारी चीज़े देखना है ठीक है तो एक एक करके देखते है मेरे भी थोड़ी एनरजी कम-कम होते जा रही है तो लेकिन इस चैप्टर को ज़रू खतम करेंगे ठीक है और अगर एनरजी बची तो अपन अपिटिक्स डियागनोस्टिक जनेटिकली मोडिफाइड क्रॉप अग्निकल्चर और बायोवेस्ट ट्रीट्मेंट यह सारी चीज़ें को अपने को इसमें पढ़ना है ठीक है प्रीवियस चेप्टर में अपन क्या देख चुके हैं कि कैसे उसके प्रिंसीपल से अब इस इसमें application कैसे यूज करना है कैसे अपनने insulin को बनाए है ठीक है इसके अलावा humulin बनाए हुए है बटा अपन ठीक है जो monoclonal antibodies होती है बटा gene therapy ELISA test यह सारी चीज़े इसको ने को देखना है इसके अलावा bioethics and bio piracy जो थी ठीक है वो सारी चीज़े भी देखें इसमें agricultural चीज़े जो है जैसे बीटी cotton है bacillus thiringenesis इसकी वज़े से एक cry gene produce होता है इसके अंदर cry protein होता है और गड़ पे जाके toxic act करता है जो यह होता है बटा लारवे होता है पेस्ट की तो फ्लेवर से वर tomato ठीक है and golden rice जिसमें vitamin A rigid है तो यह सारी चीज़े अपन इस chapter में देखने वाले है ठीक है चलिए तो क्या-क्या चीज़े आने वाली एक बार इसको देख लेते हैं तो यहाँ से एक दो लाइन अंडलाइन कर लिजे बटा थ्री क्रिटिकल रिसर्च एरिया ऑफ बायो टेकनोलोजी ठीक है तो अपन अपने क्या-क्या चीज़ों में इसका यूस करना चाहिए ठीक है बटा तो सबसे इंपोर्टेंट है कि प्रोवाइडिंग बेस्ट कैसलेस इन दा फॉर्म अफ इंप्रूवड ऑगनिजम यूजुली माइक्रोब और प्यॉर एंजैम ठीक है तो बेस्ट कैटलिस्ट प्रो दाउंस्ट्रिम प्रोसेज आपको पता है बटा कि कैसे अपन किसी भी चीज़ को प्रोडक्स करेंगी उसका अनलेसिस करेंगे प्यूरिफिकेशन करेंगे और उसको कमर्शल वे में सेल करेंगे तो यह सारी चीज़े कैसे हूँमन हेल्थ के लिए एंड हुमन क्वालिटी लाइफ को बढ़ाने के लिए यूसफुल होने वाली है तो सबसे पहले बायो टेकनोलोजी का एप्लिकेशन देखते हैं अगरिकल्चर फिल्ड में इसमें अपने चार इंडस्ट्री पढ़ना है बढ़ा एक्रिकल्चर इंडस्ट्री हेल्थ केर इंडस्ट्री इंवर्मेंट इंडस्ट्री को चलना है तो एज लुक एंट्री ओप्षेंट को इंक्रीजिंग फूड प्र्डॉक्शन एग्रोकेमिकल्स बेस्ट अग्रिकल्चर को बढ़ावा देना है ठीक है चली इसके बाद और गनिक एक्रिकल्चर मतलब पता है बटा और गनिक फार्मिंग जिसको अपन बोलते हैं इसको अपन कवर कर चुक है ठीक है जैनेटिकली इंजिनियर्ट क्रॉप बेस एग्रिकल्चर ठीक है तो जैसे आरेने सी साइलेंसिंग है या फिर क्राइजीन है बीटी है इनको कैसे अपन यूज़ करेंगे यह जो क्रॉप है यह हीूमन की लिए तो निकल जाएगी तो इंसेक लिए बहुत खतरनाग होती है बटा जेनेटिकली इंजिनियर्ट किये है अपन ठीक है एक पर्टिकुलर एंड अलकलाइन मीडियम पर वो डैमेज कर सकते है इंसेक के लारवा को ठीक है इसके अलावा फिर जो आपका एग्रोकेमिकल इनको किस तरह से बहुत ज़्यादा ये महंगे भी होते जा रहे है इनको प्रैक्टिस करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है नॉर्मल फार्मर्स के लिए ठीक है बटा तो इसमें अपने को में आप स्टार मक करके लिखिए इस चीज को जो मैं भी बता रहा हूँ जेनेटिकल जब अपन ऐसे कोई कोई जैसे प्लांट है या बैक्टिरिया है या फंगा है या कोई एनिमल है जिसके जीन को अपन ने अल्टर कर लिया है तो उस उस ओगनिजम को उस प्लांट को बैक्टिरिया को फंगाए को या एनिमल को मैं क्या बोलूँगा जेनेटिकली मॉडिफा organisms ठीक है बटा चलिए तो अब किस तरह से बनाए जाते हैं यह plants and animals इसको देखते हैं देखिए आप चाहते हो कि आपके जो crops हो वो tolerant हो ठीक है abiotic stresses है abiotic मतलब जिसे के cold है बहुत ज़्यादा थंडी पढ़ गई सूखा पढ़ गया salty saline water आ गया heat आ गई तो इन सारी situation में भी आपके crop या आपके plants है यह अच्छे से tolerate करने चाहिए ठीक है बटा तो इस तरह से उसको आप ऐसे कल सकते हो modify किया है अपन लोगों ने ठीक है इसके अलाबा reduce reliance on chemical pesticides मतलब chemical pesticides पे ज़्यादा dependency अपनी नहीं रहे वो खुद आप ऐसे बोल सकते हो disease resistance बन पाए ठीक है paste resistance crop हो रहे है ठीक है बटा and harvest lost मतलब जो harvesting के time पे जो crop का नुकसान होता है इसको minimize कर पाए ठीक है इसके अलाबा फिर आप ऐसे बोल सकते हो efficiency of mineral uses मतलब जो fertility of soil है उसको बढ़ा के रखे ठीक है इसके अलाबा जो इसमें से mcq आएगा ही आएगा need 2020 में वो ये है बटा कि अपन ने nutritional value of food को बढ़ा दिये है मतलब अपन ने जो golden rice है इसमें beta carotene and vitamin A को मिला के इसकी nutrition value को बढ़ा दिया है आपको बता है vitamin A की वज़े से बहुत सारी बिमारिया होते है color blindness related to eyes ठीक है बटा तो इसकी वज़े से आप ऐसे बोल सकते हो कि golden rice अगर अपन खाएंगे ठीक है बटा तो उसमें already vitamin A अपने मिला दिये है beta carotene मिला दिये है जिसकी वज़े से उसकी nutritional value बढ़ चुकी है तो आपको बता है beta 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 जो होता है यह आप ऐसे बोल सकते हो short form है bacillus thuringiensis का ठीक है बटा तो इसके पास आप बोल सकते हो कि एक specific gene होता है यह bacterium जो है beta bacillus thuringiensis इसके पास एक gene होता है beta जिसको अपन बोलते है beta gene and इस इसके अंदर एक specific protein होता है ठीक है BT genes या इसको cry gene भी बुला जाता है इसके अंदर होता है beta cry protein ठीक है और यह जो cry protein होता है यह आप ऐसे बोल सकते हो कि अगर यह cry protein को alkaline pH मिल गया जो कि उसको मिलता है कि एक larva paste के caterpillar के larva के paste के पेट में मिलता है especially अगर आप बोलेंगे तो midgut वाले एरिया में उसको मिलता है beta and अगर वहां पर उसको alkaline pH मिल गया इसकी वजह से larva of the insect जो है वो burst हो जाता है इसमें उसके जो midgut का epithelium cells है उसमें pores create हो जाते है छेद हो जाते है इसकी वजह से larva dies तो कही न कहीं यह जो BT bacterium है बटा कहीं न कहीं आप इसको बोल सकते हो कि इसको अपन ने काय में मिक्स कर दिये है cotton और दूसरे अलग-अलग plants के साथ इसको combine कर लिए है ताकि इसके उपर paste ना आए serious paste जो होते है ठीक है caterpillar या फिर दूसरे जो paste है जो इस cotton को खराब करते है ठीक है बटा तो यही चीज यहाँ पर बताई गई है कि कैसे अपने एक bacteria को use करते हुए बहुत सारे crops को बचाया है जिसे BT cotton वगरे ठीक है चलिए तो यह भी आप ऐसे बुल सकते हो कि एक genetically modified crop की category में आ रही है ठीक है बटा तो BT it is used for toxic clone ठीक है and BT cotton strain can produce protein जो मैंने आपको बता है न cry protein जो cry gene से produce होता है बटा यह किसके लिए effective है यह कभी-कभी पूछा जा सकता है बटा तो आपको दिखाई दे रहा है कि यह बहुत सारे organism से जिसके लिए effective है जैसे के kill certain insect lies lepidoteron ठीक है जो बट टोबैको बुड वर्म और आर्मी वर्म जिसको बोलता है बटा इसके अलावा फिर ठीक है बटा इसके अलावा फिर कोलियोब्रण बीटल फिर डैप्थरन फ्लाइस मॉस्किटो बैटी फॉर्म्स प्रोटीन क्रिस्टल डियूरिंग पर्टिकुलर फेज अफेज ऑफ देर ग्रोथ इस क्रिस्टल्स कंटेन अटॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन ये बना लेता है बटा ठीक है टूट रांस्क्रिप्शन अं ट्रैंसलेशन जिसको प्राइफ प्रोटीन बोलते है और फिर आपको पता है बटा यह तो इनक्टिव टॉक्सिक है उनलेस यंटिल इसके पेट में जब तक नहीं चला जाता है तो वो active form में convert होता है जब उसको मिल जाता है alkaline pH और alkaline pH उसको कब मिलेगा यह alkaline pH मिलेगा उसको midgut epithelium cells में ठीक है ठीक है बटा तो यह क्या create कर लिया है इसने create कर लिया है pores midgut में for example ऐसे imagine कीजिए यह midgut है तो यहां पर pores create कर लेता है जिसकी वज़े से उस caterpillar के larva की death हो जाती है ठीक है बटा चलिए so causes death of the insect ठीक है जीन प्रोटीन कोड हो सकता है जैसे for example by genes cry1ac देखिए नाम अलग-अलग है cry1ac and cry2ab यह दो किसको रोकने के लिए बने हुए है बटा cotton ball worm ठीक है तो यह जो insect है cotton ball worm इसको रोकने के लिए दो gene बने है protein encoded हुए है cry1ac and cry2ab दूसरा जो है cry1ab यह जो है corn borer के लिए बनाया गया है बटा है ना तो आपको दिखाई देरा बटा यह जो है destroyed by ball worm है ठीक है बटा यहाँ पर भी छेद हो चुका है ठीकिन यह वाला जो है सही सलामत है बचा हुआ है ठीक है तो fully mature cotton ball है यह ठीक दिखा देरा है बटा कि paste resistance plant अपने को अपने बनाया है using what देखे सेवरल नेमाटोडा होता है बटा नेमाटो हेलमेंस जो है आपको बटा तो एक नेमाटोडा है जिसको बोलते है maligno maligno incognitia ठीक है तो यह किसको infect करता है बटा टोबैकोड प्लांट्स को करता है इसकी वज़े से उसकी yield जो है बहुत reduce हो जाती है ठीक है तो आपको पता है कि कही ना कही अब यह जो है इसको रोकने का क्या तरीका है आपको पता है सबसे पहले DNA है ठीक है तो DNA से mRNA बनेग ठीक है तो यहां पर क्या करते है यह लोग यहां पर सीधा एक complimentary double standard आरेने फिर DNA इसको अटेच करते हैं mRNA अगर उसको अटेच कर दिया तो आपको पता है कि mRNA का जो ट्रांस लोकेशन का प्रोसेस है ट्रांस लोकेशन का प्रोसेस है वह एक DNA के अटेच होने से रुख जाएग ठीक है एंद फिर फर्दर प्रोटीन का formation नहीं होगा ठीक है बटा इस तरह से फिर यह जो है इस निमाटोडा को रोकने का एक तरीका आप ऐसे बोल सकते हो कि अपने बना लिये है यह तरीका अपना गया है बटा कि यह जो निमाटोडा है इसकी population को control करने के लिए या कम करन के लिए अपन ने क्या किये है कि उसके mRNA में आप बोल सकते हो DNA को double standard RNA या DNA को जोड दिये है ठीक है उससे क्या होगा translation की जो process है देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि prevents the translation of mRNA तो इसको आप ऐसे बोल सकते हो mRNA silencing भी आप इसको बोल सकते हो या RNA interference भी बोल सकते हो तो देखिए यहाँ पर भी बोला गया है कि using agrobectum vectors nematoda specific genes were introduced into the host तो host के host plant में अपने क्या डाल दिये है एक DNA को डाल दिये है बटा या फिर double stranded RNA को डाल दिये है तो यह क्या बना रहा है कि both sense and antisense RNA of the host cells को बना रहा है and कही न कही mRNA को silence कर रहा है ठीके silence specific mRNA ठीके ताकि उससे क्या होगे बटा कि जो protein synthesis की process है वो रुख जाएगी translation की जो process है वो रुख जाएगी बटा ठीके आप ऐसे भी बोल सकते हो कि mRNA को वो cut कर देता है ठीके तो इस RNA interference की वज़े से आप ऐसे बोल सकते हो बटा कि वो जो transgenic host अपने बनाया है उसमें यह निमाटोडा survive नहीं कर पाएगा अपना protein synthesis नहीं कर पाएगा ठीके बटा and therefore यह जो plant है वो खुद को protect कर पाएगा ठीके बटा यहां पर आपको दिखाए देरा है बटा कि यह जो है typical control plants है ठीके transgenic plant roots after five days ठीके तो इस तरह से आप बोल सकते हैं अब आ चुके है बटा agriculture को खतम कर चुके है अब बायो टेकनोलोजी का use क्या है medicine में इस चीज़ को देखते हैं तो बहुत बड़ा impact डाला है बायो टेकनोलोजी ने health care sector पर ठीके बटा and safe and effectively therapeutic medicines and drugs को बनाया है ठीके अगर आप बोलेंगे पूरे world में 30 recombinant therapeutic drugs available है ठीके जिसमें से अब ऐसे बोल सकते हो कि presently 12 ही इंडिया में market की जाते है ठीके चलिए तो इसके अलाबा 30 टोटल बने है ऐसे recombinant dno technology का uses करके therapeutic drugs इसमें 12 ही market की जाती है इंडिया में next जो important चीज़ है बटा that is insulin genetically engineered insulin ठीके तो इसको इससे related थोड़ी बहुत scientist के नाम अपन याद रख लता है बटा जैसे सबसे पहले Frederick Sanger इस व्यक्ती ने इस scientist ने आप ऐसे बोल सकते हो कि amino acid का जो sequence था insulin का उस चीज़ को दिया था Frederick Sanger ने ठीके बटा एले लेली ये एक पहली USA की pharmaceutical company थी कि जिसने 95th July 1983 को humulin जो है इसको humalog analog करके ये था बटा insulin का एक modified form था जो के manmade था ठीके तो humulin था इसको humalog भी बोलता थे ठीके इसके अलावा Banting and Best ये दो scientist ने मिलके isolate किया था insulin को from pancreas of dog ठीके तो ये दो-तीन information है जो आप याद रख लिजे बटा ठीके चलिए तो insulin from other animals भी निकाला जा सकता isolate किया जा सकता है जैसे मैंने आपको बताया था Banting and Best ने बटा insulin को dog के pancreas में से निकाला था ठीके इसके अलावा large quantity में बनाया जा सकता है bacteria and make a much of insulin unit ठीके तो आपने बताया बटा इसमें अपने देखे थे के जो bio reactors थे इनमें अगर अपने inoculum डाल दिया तो high इस पे अपन insulin का production कर पाते है तो आपको बताया बटा naturally जो insulin है वो beta cells of islet of langer hands of pancreas में से release होता है ठीक है ठीक है इसका जो inactive form है जैसे के आप देख पा रहे है कि अगर ये maturation of pro insulin into insulin करना है आपको ठीक है तो सबसे पहले आपको सबसे पहले इसमें लेना पड़ेगा एक B strand ठीक है तो जैसे कि आप देख पा रहे है कि यहाँ पे नीचे side में क्या है ये हो गया B strand ठीक है बटा ये जो है ये हो गया A strand और इसको जो जोडने वाला है इन दोनों को ये हो गया C strand ठीक है बटा तो आप ऐसे बोल सकते है इसको अगर आप straight line में देखने की कोशिश करेंगे तो ये है A ये है B और इन दोनों के बीच में है C दिखाए दे रहा है तो ये हो गया A ये हो गया B और इन दोनों को active बनाने के लिए इन दोनों के बीच में आप ऐसे बोल सकते हो peptide linkage होना चाहिए बटा ठीक है और peptide linkage, polypeptide linkage होना चाहिए इनके बीच में तो disulfide bonds भी होने चाहिए इनके बीच में ठीक है अगर आप chain A की बात करेंगे तो उसमें होते है 21 amino acids ये जो chain A है इसमें होते है 21 amino acids and chain B जो होती है बटा इसमें होते है 30 amino acids and ये फिर active form में convert हो जाते है and करते है ठीक है चलिए इस चीज़ को देख लेता है C ठीक है तो main जो है वो A और B ही होते है C ने क्या किया है आप इसे बोसकते हैं इन दोनों को जोड़ने का काम और इनके बीच में disulfide bonds बनाने का काम उसने किया है ठीक है चलिए तो इतना आपन समझ गए है देखिए तो clear cut यहां पर लिखा हुआ है बटा के chain A and chain B are linked together by diisulf and bridges ठीक है which extra stretch like C removed peptide not present in mature insulin तो C बाद में निकाल दिया जाता है निकल जाता है ठीक है तो जैसा कि मैंने बताया था बटा एले लेली एक American company थी जिसने 5th जुलाइ 1983 को insulin का जो form है humulin इसको इंट्रोड्यूस किया था मार्केट में ठीक है बटा इसके अलबा chain A and chain B produce separately extracted and combined creating diisulfide bond तो chain A separately extract करते है chain B separately extract करते है और इनको फिर बाद में जोड दिया जाता है ठीक है तो यह हो गया A यह हो गया B और इनको जोडने वाला है C ठीक है बटा चलिए तो इतना समझ गए ठीक है बटा अब आ चुके है अपन जीन थेरपी किस तरह से जीन थेरपी का बायो टेकनोलोजिकल यूज अपन जीन थेरपी में भी कर सकते है ठीक है बटा तो hereditary diseases होती है बहुत सारी इसमें भी जीन थेरपी दे सकते है लेकिन इसमें आप ऐसे बोल सकते हो कि यह जो treatment होना अगर आपको permanent इलाज चाहिए तो इसको आपको embryological stage में ही देना चालू करना पड़ेगा ठीक है तो child embryo में diagnose हो चुका है अपने को कोई defect gene defect है जिसे कि अपने को पता है बटा amnio sentences करते है अपन उसमें chromosomal diseases या फिर बहुत सारी ADA deficiency या बहुत सारी other diseases भी पता चल जाती है बटा तो इन सारी चीजों को embryological stage में ही या फिर initial days of life में ही correct किया जा सकता है ठीक है देखे पता तो अपन इसका first case देखते है कि क्या हुआ था करके तो आपको दिखाई दे रहा है कि ये जो है एक female थी एक 4 साल की बच्ची थी 1990 की बात है इसको एक problem हो गई थी कि इसका जो bone marrow के cells है ये bone marrow के cells एक specific enzyme बनाते है बटा जिसको अपन बोलते है ADA enzyme ठीक है जिसका ना ADA enzyme ये ADA enzyme अगर बना तो उसकी वज़े से आप ऐसे बोल सकते हो कि B&T lymphocyte का production होता है which are going to provide humoral immunity and cell-mediated immunity अगर ये cell-mediated immunity and humoral immunity रहेगी तो third line of defense बनने वाला है बटा लेकिन अगर ये enzyme नहीं बना तो ना B&T cells बनेंगे और baby जो बनेगी वो without immunity system बनेगी तो ये जो बिमारी हो गई है इसको आप बोल सकते हो है बटा severe combined immunodeficiency आप इसको बोल सकते है जिसको technically skid भी बोला जा सकता है तो ये इसकी वज़े से आप ऐसे बोल सकते हो कि बहुत बड़ी problem हो गई थी अब इसको sol कैसे किये थे कि इन लोगों ने क्या किये थे कि ये जो ADA क इन्जाइम था उसको lymphocyte में infuse कर दिया था and infuse कर दिया था bone marrow of the patient में ठीक है तो ADA enzyme was synthesized by the bone marrow and immunity system बढ़ गया था फिर ठीक है बटा तो ये जो था ADA enzyme को इन लोगों ने क्या किया था technically ADO enzyme को produce किया था and इसको डाल दिया था lymphocyte में और ऐसे lymphocytes को वापसे कहां डाल दिया था bone marrow में डाल दिया था तो इसकी वज़े से फिर उसका normal lymphocyte जो production था वो चालू हो गया था ठीक है तो इसी चीज़ को अपन ने cure किये थे with the help of gene therapy ठीक है चलिए तो इसको देखते है क्या चीज़े हो सकती है ठीक है इसमें और सारी चीज़े से temporary रिलाज है permanent रिलाज है ओके देखे तो जैसे के दिखाए देरा है बटा आपको यहाँ पर क्या बूल रहा है clinical stage of gene therapy was given in 1990 to a four year girl adenosine diamise which is deficiency ठीक है तो इसमें आपको पता है this is a very crucial enzyme which increases the immune function ठीक है तो आपको पता है बट cells को बनाने बना बी एंटी लिंफोसाइट को बनाने में help करने वाला है अब यह enzyme नहीं रहेगा तो इसकी वज़े से बहुत सारी immunity the third line of defensive पूरा week हो जाएगा बटा अब इसमें आप ऐसे बोल पा रहे हो कि इसमें क्या treatment दिये थे अपनने इसमें दिये थे बटा bone marrow transplantation तो एक temporary इलाज है बटा and enzyme replacement therapy यह भी temporary हो जाएगा हाँ इसका permanent इलाज क्या बोल सकते हो कि such genetically engineered lymphocyte should be isolated in the bone marrow and production of ADA is introduced into the cell of embryo early embryonic stage तो early embryonic stage में अगर इसको दिये रहते है जब वो बच्चा embryo में है initial days of life में है तब यह treatment अगर दिये है lymphocyte का infusion into the bone marrow तो यह permanent इलाज हो गया यह दोनों भी आप ऐसे बोल सकते हो these are not completely curable मतलब permanent इलाज नहीं है temporary इलाज था bone marrow transplantation में या फिर enzyme replacement therapy भी ठीके बटा अपर चुके बटा molecular diagnosis इसमें से भी एकादी question आ जाता है कभी कभी ELISA के उपर या PCR के उपर आ जाता है ठीक है तो इसको थोड़ा सा detail में देखने की कोशिश करते है कि क्या बोलने की कोशिश कर रहा है ठीक है बटा चलिए तो देखते है बटा यहां पर क्या बूल रहा है कि effective treatment of disease मतलब कैसे अपन diagnosis करके effective treatment of disease दे पाते है जिसे मैं बोल रहा हो कि कोई conclusion पर भी पहुच सकते है जिसे मैं बोल रहा हो कि polymerase chain आपके पास एक single drop of blood है खुनी की और आप चाहते हूं कि खुनी को अपन पकड़ पाए ठीक है जिसे for example कई होता है कि murder के आसपास blood के drop एक गिर जाता है तो एक single drop से multiple drops बना सकते है अपन बटा by polymerase chain reaction मैं अभी अभी बताया आपको ठीक है और ELISA का full form भी बहुत important है बटा ELISA का full form क्या होता है enzyme linked immunosorbent assay ठीक है बटा तो यह दिया हुआ है enzyme linked immunosorbent assay ठीक है अब यह technique use कैसे करते है ठीक है थोड़ी दिर में आएगा ELISA is based on the principle of antigen and antibody reaction ठीक है बटा अच्छा इसको जो देने वाले scientist थे इन्होंने 1971 में women skewered and ingle and pearlman इन दो teams ने मिलके ELISA test को दिया था इतना important नहीं यह आप भूल सकते है इसको ठीक है बटा चलिए तो एक छोटी सी trick मैं आपको दे देता हूँ कि कैसे आप काम करते है इसमें चै ELISA test जो है बटा simple antigen antibody test है ठीक है बटा तो आप ऐसे बोल सकते हो कि इसमें क्या करते है कि एक titer होता है एक plate होती है इसमें and serum को उसमें डाल दिया जा सकता है सबसे पहले इसमें ना antigen डाल देते है तो आपको पता है इसमें GP120 नाम का एक antigen डाल देंगे इसके surface पे इसके wall प लेकिन जैसे ही इसमें patient का blood डालते है ठीक है तो आपको पता है बटा कि जैसे HIV वगेरे का case है तो इसमें क्या करते है GP120 नाम का antigen डाल देंगे ठीक है बटा अगर इसके body में HIV के antibodies produce हो गये है तो मतलब कहीं न कहीं इस patient को HIV हो चुका है for example मैंने यहाँ पे इसमें पूरा का पूरा blood पोर कर दिया तो मुझे दिखाई देगा कि इस GP120 को एक antibody attach हो चुकी है यहाँ पे इसने form कर लिया है antigen antibody complex वैसे यह orange कलर का दिखाई देता है कभी कभी ठीक है तो यह जो antigen antibody complex form हुआ है क्यों antibody यहाँ पे आ गई है उसके blood में already क कहीं कहीं न कहीं उसके body में HIV का antigen घुश चुका था इसकी वज़े से आप ऐसे बोल सकते हो कि एक colored complex उसमें दिखाई देता है बटा है ना चलिए तो इसकी वज़े से आप ELISA को समझ चुके है कि किस तरह से इसमें blood डालके एक antigen antibody के interaction से test positive हो सकती है in case of HIV PCR technology का भी use mutation gene ठीक है इसके अलावा cancer patient and powerful techniques to use many other genetical disorders को भी ढूढने के लिए इसको use करता है बटा PCR technique को ठीक है इसके अलावा next चीज जो है यह underline कर लीजे कि ELISA is based on the principle of antigen and antibody अभी अभी मैंने बताया आपको कि किस तरह से इस well में अपन GP120 डाल देते हैं इसके बाद antibodies उस antigen को जाके चिपक जाते है antigen antibody complex form हो जाता है वहाँ पर इसकी वज़े से आप ऐसे बोल सकते हो कि test positive आ जाती है अब आ चुके है बटा transgenic animals मतलब आप simple word words में बोल सकते हो कि animal के DNA को manipulate किया जा सकता है human welfare के लिए आप मनुश्य अपने फाइदे के लिए जो animals है उसके DNA को alter करता है और उसके उपर study करता है कि insulin का कैसे असर हो रहा है या किसी disease की study करेगा Alzheimer's disease, cystic fibrosis, cancer, rheumatid arthritis ठीके बटा इसके अलब आपको पता है कि आज की date में आपको पता है कि एक नया research आया है कि शार्क को कभी भी भाम करके उसमें से DNA extract करने की and combine करने की कुशिश कर रहे ताकि humans को कभी cancer ना हो बटा ठीके तो ये सारी चीज़े है अब देखिए ट्रांसजेनिक राट जैसे कि आपको दिखाई ते रहा है कि ट्रांसजेनिक राट है ठीके रैबिट्स है पिग है शिप है काउ है फिश है इन सब के उपर अपन एक्सपेरिमेंट कर रहे है अच्छा एक important शीज़ है कि 95% of the ट्रांसजेनिक एनिमल्स आर माइस लब चुहो कैसे काम कर रहा है या कोई डिजीज कैसे काम कर रही है ठीके बटा जीन्स किस तरह से effect हो रहे है कोई डिजीज के पैथोजन की entry के बाद और इसके बाद कौन सी medicine दिये बात वो अच्छा respond कर रहे है ठीके बटा इसके अलावा फिर study of disease जो बूल रहा मैंने ठीके कैसे contribute करते है development of a new disease इवन मैं बता दू बटा कि बहुत सारे जो beauty products होते हैं सबसे पहले वो animals के उपर ही टेस्ट किये जाते हैं चलिए तो तो बहुत सारे आज की डेट में treatment models available है related to cancer cystic fibrosis cystic fibrosis आपको पता है बटा chromosome no 7 की बिमारी है rheumatid arthritis एक autosomal बिमारी है alzheimer's disease related to brain जिसमें इंसान बहुत सारी चीज़े भूल जाता है due to neurotransmitter ठीके बटा चलिए इसके अलाबा biological products है जैसे के medicines है यह तो तीन नाम आप याद रख लिजे इसमें कि जैसे के DNA और जीन इसमें फिर human protein 1-alpha antitrypsin ठीके बटा चलिए तू इस यूस्स तू ट्रीट emphysema ठीक है तो आपको बता है emphysema cigarette smoking एंड इन सारी चीज़े से जो alveoli के surface area है वो decrease हो जाता है उसको treat करने के लिए आपको पता है phenyl ketone urea इसमें एक enzyme नहीं बनता है phenyl anilin hydroxylase यह phenyl anilin hydroxylase नहीं बनने की वज़े से chromosome number 12 की यह बिमारी है बटा यह जो बिमारी है phenyl ketone urea इसमें आपको पता है बटा कि दो melanin का formation नहीं होता है तो skin में alteration होता है and brain में भी इसका effect होता है ठीक है बटा चलिए cystic fibrosis अभी अभी बता है मैंने क्रोमोजोम number 7 की बिमारी है ठीक है तो इसको इसके उपर भी कैसे अपन treatment कर पाएंगे किस तरह से product अपन बना पा रहे है जैसे कि आपको पता है बटा इसको 1997 में अपने बनाए थे इसमें highly इसका जो human protein था मतलब इसमें बहुत ही high quantity of protein available था 2.4 gram per liter में available था ठीक है इसके अंदर the milk contained human alpha lacto albumin and was nutritionally a more balanced product than human babies than any other natural cow ठीक है तो दूसरी cow के milk के मुकाबले ये जो रोजी का मिल था ये ज़्यादा nutritive था ये बात बोलने की कोशिश कर रहा है बटा वैक्सिन सेफटी भी important चीज़े जैसे में बता रहा था बटा कि कोई आपने वैक्सिन बना भी लिया तो इसको पहले बहुत सारे अलग-अलग animals वगेरे पे अपन टेस्ट करेंगे mice then monkey वगेरे पे टेस्ट करेंगे ठीक है बटा monkey to test the batches of safety of the medicine ठीक है और उसके बाद human trial के लिए उसको भेज दिया जाएगा ओके animals के उपर testing करेंगे chemical safety देखी जाएगी पहले कि कैसे effect दे रहा है first उसको mice में inject करते है किस तरह से effect आ रहे है आपको बटा mice is rodent rodent order में आता है न ठीक है बटा तो ये कही ना कही mammals की category में आता है and mammals and humans में बाद में इस पे किस तरह का असर होता है ये सारी चीज़े देखी जाएगी तो chemical safety के लिए भी important चीज़ है ये ठीक है चलिए अब आता है बटा ethical issue के उपर इसमें से एक question जरूर रहता है हर बार ये तो बहुत बार आ चुका है G.E.A.C. Genetically Engineer Approval Committee अध इनको permission देना कि ये safe है ये नहीं है इसका use कीजिए ये नहीं कीजिए ये सारी चीज़े इसमें आती है बटा ठीक है तो ये ethical issue है इसमें अपन बायो पायरसी ये सारी चीज़े भी देखेंगे इसको आप याद रखेंगे genetically modified जो organisms है इनको public safety के लिए safe है नहीं है ये सारी ची companies ऐसी है कि जो patent की हुई चीजों को भी patent कर देती है या फिर ऐसी चीज़े जो एक particular region की होती है लेकिन without giving the royalty to that चीज़े जैसे for example मैं बोल रहा हूँ कि इस तरह से समझते है कि जैसे for example for example किसी movie की आपने copy किये जैसे अभी अभी एक movie आई थी दिल बेचारा ठीक है दिल बेचारा वोज inspired from fault in our stars अमेरिका की एक movie थी fault in our stars तो अगर आप किसी movie की copy कर रहे हो उसकी storyline चुरा ले हो तो उसको copyright claim मतलब देना पड़ता है एक royalty देना पड़ता है कि हम आपकी story ले रहे ह ठीक है लेकिन बहुत सारी लोग ऐसा नहीं करते कॉपी करते है किसी भी वेजीटेबल का राइस ब्रैंड का किसी भी चीज़ का and without giving royalty to the actual who created it ठीक है बटा तो इसकी वज़े से public anger आज की डेट में बहुत बढ़ते जा रहे हैं and farmers जो indigenous people जिनोंने उस चीज़ को develop किया है इनक ठीक है तो ऐसे ही एक बहुत अच्छा केस हुआ था कि अपने पास इंडिया में दो लाग से भी जादा वराइटी है बटा राइस की and 27 documented varieties इंडिया में ग्रोग की जाती है बासमती की लेकिन 1997 में American की एक company थी जिसने बासमती राइस को patent किया था कहां पे through US Patent Tradement Office ठीक है and इसने बोला था कि ये एक new बासमती राइस की brand की variety है जो है जिसको America ने develop किया है ठीक है लेकिन that was indigenously originally ये जो थी actually उधर की नहीं थी ये जो थी इंडिया में ही बहुत सालों से उगाई जाती थी ठीक है तो बाद में इसका अपन लोगों ने इसका case किया था and अपन जीते ये question भी बार बार आता है बटा कि बासमती राइस की 27 variety में से एक variety के उपर USA ने claim किया था लेकिन अपन ने फिर claim किये थे वापस से and ये अपन जीते भी थी ठीक है बटा चलिए तो compensatory payment भी मिला था अपने गो ठीक है बटा चलिए इसके अलावा फिर बहुत सारी अलग अपने को ध्यान देना पड़ेगा कि किस तरह से अपनी जो चीजे है अंडर डेवलप कंट्री जो होती है बहुत सारी चीजों में ये बहुत पीछे होता है ठीक है चलिए नेक्स चीज़ पर आता है बटा बायो पायरेसी इसके उपर भी question बार बार आता है कभी-कभी तो एक time ऐसा था बटा लास्ट यर में कि इस एक page में से ही दो mc क्यों आ गए थे इस page में जो इस वक्त page है न अपन 214 पर इसमें से ही दो mc क्यों आ गए थे ठीक है चल इस people concerned without their compensatory payment तो compensatory payment भी नहीं देते है और इनके किसी चीज़ को use कर लेता है ठीक है तो यहां पर एक और चीज़ अच्छे से लिखी हुई है इस definition को आप starma कर लीज़े बटा इस चीज़ को ठीक है इसके अलावा फिर एक और चीज़ है कि underdeveloped countries भले ही रिच ना हूँ लेकिन जो उनका जो traditional knowledge होता है वो बहुत जादा अच्छा होता है ठीक है developing countries underdeveloped countries is rich in biodiversity and traditional knowledge related to bio resources ठीक है बटा तो इन दो तीन चीज़ों का अपन यहां पर याद रखेंगे ठीक है चलिए तो इतना अपने समझ गए और बहुत सारे धीरे धीरे लॉग भी बनते जा रहे है आज की डेट में पैटेंसी लॉग एवरिटिंग ठीक है शेर कर जिये बेट था थैंक यू